दिल्ली मेट्रो की मजेंटा लाइन पर बॉटनिकल गार्डन से जनकपुरी पश्चिम के बीच बगैर चालक के मेट्रो का परिचालन 28 दिसंबर से शुरू होगा। पीएम मोदी 28 दिसंबर को दिल्ली मेट्रो रेल कॉर्पोरेशन की पहली चालक रहित मेट्रो ट्रेन को हरी झंडी दिखाकर शुरुआत करेंगे। जानकारी के अनुसार पीएम मोदी 28 दिसंबर को जनकपुरी वेस्ट को नोएडा के बॉटनिकल गार्डन से जोड़ने वाली सैंतीस किलोमीटर लंबी मजेंटा लाइन पर देश की पहली पूरी तरह से स्वचालित ड्राइवर रहित ट्रेन सेवा को हरी झंडी दिखाएँगे। इसके साथ ही वहाँ एयरपोर्ट एक्सप्रेस लाइन पर यात्रा के लिए पूरी तरह से परिचालन नेशनल कॉमन मोबिलिटी कार्ड भी लॉन्च करेंगे। खास बात यह है कि नेशनल कॉमन मोबिलिटी कार्ड आने वाले समय में पूरे देश की मेट्रो में किराया भुगतान के लिए लागू किया जाएगा। इसका फायदा ये होगा कि एक ही कार्ड से देश के किसी भी शहर की मेट्रो में सफर किया जा सकेगा। बता दें कि सैंतीस किलोमीटर लंबी मजेंटा लाइन पर 25 स्टेशन है। इसमें 10 एलिवेटेड व 15 भूमिगत स्टेशन है। इस कॉरिडोर पर दो चरणों में परिचालन शुरू हुआ था। सबसे पहले 25 दिसंबर 2017 को बॉटनिकल गार्डन से कालकाजी के बीच मेट्रो ने रफ्तार भरी थी। इसके बाद 29 मई 2018 को कालकाजी से जनकपुरी पश्चिम के बीच मेट्रो सेवा शुरू हुई थी। तब से मजेंटा लाइन के पूरे हिस्से पर मेट्रो का परिचालन हो रहा है। मौजूदा समय में मेट्रो में चालक मौजूद होते हैं। अट्ठाईस दिसंबर से बॉटनिकल गार्डन से जनकपुरी पश्चिम के बीच बगैर चालक के मेट्रो का परिचालन शुरू किया जाएगा। बता दें कि फेज तीन के मजेंटा व पिंक लाइन मेट्रो कॉरिडोर पर संचार आधारित ट्रेन कंट्रोल सिस्टम यानी कि सीबीटीसी का इस्तेमाल किया गया है। इसलिए शुरुआत से ही इन दोनों कॉरिडोर के निर्माण में ऐसी तकनीक का इस्तेमाल किया गया जिससे चालक रहित मेट्रो का परिचालन हो सके।